Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल STUDY PLUS में। और आज आपके बीच में मैं लेके आया हूँ यहाँ पर उत्तराखंड की महत्वपूर्ण वीडियो, जिसमें हम बात करने वाले हैं उत्तराखंड के 50 प्रश्नों की। यह जो वीडियो है मेरी आठवीं सीरीज है। इससे पहले मैं 7 वीडियो यहाँ पर डाल चुका हूँ, यानी कि सात इंटू फिफ्टी, तो 50 एक में रहते हैं तो सेवन इंटू फिफ्टी आप लगा सकते हो। इतने प्रश्न मैंने यहाँ पर अपलोड कर चुका हूँ अभी वन लाइनर के फॉर्म में। इसके अलावा जो मेरी एम सी क्यू सीरीज है उसमें आप देख सकते हो। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। कहना चाहूँगा अगर आप पहली बार चैनल पर आए हैं, पहली बार अगर वीडियो को देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को, बेल आइकन को कीजिए एक्टिवेट, ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको तुरंत प्राप्त हो जाए। ठीक है दोस्तों, चलिए शुरू करते हैं। तो आज की क्लास शुरू करने से पहले यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, आज ही पटवारी की जो पोस्टें हैं वो निकाल दी गई हैं यूकेएसएससी द्वारा। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। ठीक है, ये देखिए, तो पटवारी की रिक्तियाँ हैं, <clears throat> इसमें 366 पद हैं पटवारी के और लेखपाल के हैं इसमें 147 पद। ठीक है, तो टोटल जो है 513 पदों की नियुक्ति यहाँ पर चयन हेतु विज्ञप्ति जारी कर दी है। ठीक है, तो प्रकाशन की तिथि इसकी है 7 जून को, प्रारंभिक तिथि है आपका 22 जून को, और ऑनलाइन आवेदन की अंतिम तिथि जो है यह है आपका 5 अगस्त 2021 को। ठीक है, तो यहाँ पर आप शुल्क जमा करने की अंतिम तिथि जो है 7 अगस्त 2021 है। ठीक है, आप यहाँ पर देख सकते हैं आप, तो टोटल यहाँ पर पद निकाले गए हैं ये। ठीक है, तो कितने हैं टोटल आपके पटवारी के जो पद हैं यहाँ पर, तो आप देख सकते हैं 366 ये हो गए। ठीक है, कुल योग। और वेतनमान 21 से 28 वर्ष है, ध्यान रखना आयु सीमा 21 साल से 28 साल ही होती है इसमें। पद स्वरूप जो होता है आपका, आप ये ठीक है, शैक्षिक जो शैक्षिक अनिवार्यता है यहाँ पर स्नातक उपाधि है सरकार द्वारा उसके समकक्षी होता है। अधिमानी होता है कि अंक प्राप्त करने पर आयु को ज्येष्ठ अभ्यर्थी को सूची में ऊपर रखा जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर थोड़ा सा आप देख सकते हो शैक्षिक का, शैक्षिक रूप में देखें हम 60 मिनट का है 7 किलोमीटर, 60 मिनट में 7 किलोमीटर, और महिला है 35 मिनट में 3.5 किलोमीटर के आसपास है। ठीक है, तो ये यहाँ पर रहता है और ये पुरुष पूरा मापदंड है पुरुषों का और महिलाओं का, यहाँ पर देख सकते हैं आप। ठीक है, तो इस प्रकार से। और जो यहाँ पर दूसरा है लेखपाल का, लेखपाल का भी सेम रहेगा, कोई भी अंतर नहीं रहेगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं आ, सेम होता है, सब कुछ सेम होता है। इनकी जो क्या कहते हैं वेतनमान हुआ, या एज यहाँ पर थोड़ा सा रिलैक्सेशन होता है, जो बड़ी आयु के एज वाले होते हैं, ठीक है, उनको 21 से 35 वर्ष तक का समय मिल जाता है यहाँ पर। इसके अलावा अनिवार्य अर्हता वही है, शारीरिक दक्षता दोनों के लिए सेम होती है। ठीक है, और यहाँ पर सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि जो यहाँ पर लिखित परीक्षा उन्होंने दी हुई है, तो लिखित परीक्षा के लिए मैं देख लेता हूँ दोनों में सेम होनी चाहिए मेरे ख्याल से, क्योंकि दोनों में सेम ही होती है, एक ही पेपर बनता है। पिछली बार भी एक ही पेपर बना हुआ था, कोई नया पेपर बनता नहीं है इसमें, अलग अलग पेपर नहीं बनते दोनों के। ठीक है, तो <clears throat> तो लिखित परीक्षा यहाँ पर देख लो, पटवारी में भी सेम सेम लिखा है, सौ अंकों की परीक्षा होगी, ठीक है। तो यहाँ पर थोड़ा सा इन्होंने हो सकता है इस बार चेंज कर दिया हो, सौ अंकों के वस्तुनिष्ठ प्रकार के होगी जो दो घंटे की होगी, ठीक है। पिछले बार जो था दो सौ अंकों का पेपर था, ठीक है। तो और सामान्य ज्ञान, सामान्य अध्ययन और लिखा है, यानी कि वीडियो का ही सिलेबस यहाँ पर होगा। सबसे इंपॉर्टेंट बातें हैं, ठीक है। पिछले बार अगर दूसरा था थोड़ा सा यू बी टी आर ने करवाया था पिछले बार वाला, तो यहाँ पर हम देख सकते हैं, ठीक है। तो ये ठीक है, तो सौ अंकों की यहाँ पर वही है, लेखपाल में भी सेम सौ अंकों की वस्तुनिष्ठ प्रकार की परीक्षा दो घंटे की होगी, ठीक है। तो इस प्रकार से सामान्य अध्ययन आएगा, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं। इसमें अगर कोई आपको अभी कोई कन्फ्यूजन हो तो आप मुझे कमेंट कीजिए, कमेंट में आपको इसका आंसर आराम से दिया जाएगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी सीरीज को जो हमारी चल रही है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको वीडियो VPDO से संबंधित और पटवारी से संबंधित सारे के सारे जो भी आपके जीएस हैं, उत्तराखंड है, हिंदी है, सब मिलेगा, ठीक है। तो अभी मैं आ, सोच रहा हूँ कि जीएस के भी जो एमसीक्यू हैं वो आपके बीच में जल्द से जल्द लाऊँ, तो आपका क्या ख्याल है इस बीच में, ये भी आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं कैसे इसको और बेहतर बनाया जा सकता है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न आज का जो रहेगा वह है उत्तराखंड में पत्रकारिता का इतिहास। उत्तराखंड में पत्रकारिता का इतिहास जो है ये इसके लेखक कौन है, ठीक है। तो उत्तराखंड में पत्रकारिता का इतिहास जो है ये लिखी है शक्ति प्रसाद सकलानी ने, ठीक है। तो शक्ति प्रसाद सकलानी ने यह पुस्तक लिखी हुई है, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं, मेघदूत का गढ़वाली में अनुवाद किसने किया था। बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा जाता है ये, ठीक है। तो मेघदूत का गढ़वाली में जो अनुवाद किया गया है, रूपांतरण ये किया गया है आचार्य धर्मानंद ने, ठीक है ना। चलिए अगला है हिमालयन फोकलोर के लेखक कौन है। तो हिमालयन फोकलोर है तारादत्त गैरोला और ओकले, इन दोनों ने मिलकर लिखा है हिमालयन फोकलोर। अगला प्रश्न है हिमालय का इतिहास पुस्तक। तो हिमालय का इतिहास जो पुस्तक है ये है आपका मदन चंद्र भट्ट, ठीक है। तो हिमालय का इतिहास, कुमाऊं का इतिहास, ऐसा करके बहुत सी पुस्तकें हैं, इनको ध्यान देना, बहुत बार ही कन्फ्यूजन होता है इनका। कंडाई बुग्याल के जनपद में है, तो कंडाई बुग्याल जो है, कांडई या कंडाई बुग्याल, ये है आपके चमोली जनपद में, ठीक है। कहाँ है? चमोली में है, याद रखने का। वैतरणी नदी को बौद्ध ग्रंथ में, वैतरणी नदी जो है उसको बौद्ध ग्रंथ में किस नाम से संबोधित किया गया है? यम नदी है। वैतरणी नदी जो है उसको यम नदी के रूप में परिभाषित किया गया है बौद्ध ग्रंथों में। आ, अगला आता है गढ़वाल के परमार वंश का चौवनवा राजा कौन सा था? तो ठीक है, चौवनवा राजा पूछा गया है तो प्रद्युम्न शाह होगा, ठीक है। पचपनवा आ चुका है पेपर में, वो सुदर्शन शाह होंगे जिन्होंने 1815 में किसकी स्थापना की थी? टिहरी जनपद की, टिहरी राज्य की स्थापना की थी। तो प्रद्युम्न शाह एकमात्र ऐसा शासक जो कुमाऊं गढ़वाल दोनों में शासक रहा। आ, अगला आता है यहाँ पर नंदा राज्यात यात्रा पहली बार कब हुई थी? तो ये बीसवीं सदी की स्टार्टिंग 1903 में हुई थी। वैसे राज्य यात्रा का जो है पवारकालीन भी इसके बारे में वर्णन प्राप्त होता है हमें। अगला है कौन सा नृत्य गुजरात के गरबा के समान है? तो गुजराती गरबा के समान जो नृत्य यहाँ पर किया जाता है उसको हम चौफुला बोलते हैं। चौफुला नृत्य ऐसा है जो गढ़वाल के गरबा के समान किया जाता है यहाँ पर, ठीक है।
चलिए आगे देखते हैं, टिहरी रियासत की राजधानी टिहरी से नरेंद्र नगर किस वर्ष स्थानांतरित की गई थी? तो ये आता है 1925, ठीक है, इसका सही आंसर 1925 होगा। और 1921-22 में नरेंद्र नगर को बसाया गया था, ठीक है, नरेंद्र शाह द्वारा। और उसके बाद सन 1925 में नरेंद्र शाह द्वारा नरेंद्र नगर में इसकी जो अपनी राजधानी थी टिहरी से नरेंद्र नगर स्थानांतरित की गई थी, ठीक है। चलिए, देश का पहला रामायण कला कला संग्रह कहाँ स्थित है? तो देश का पहला रामायण कला संग्रह जो है वो हरिद्वार में स्थापित किया गया है। हिमालयन हॉस्पिटल ट्रस्ट की स्थापना किसने की थी? तो हिमालयन हॉस्पिटल ट्रस्ट की स्थापना स्वामी राम ने की थी, ठीक है, जॉली ग्रांट देहरादून में है ये। अगला है, ऐपण का प्रारंभ उत्तराखंड में किस काल में हुआ था? तो ऐसा माना जाता है कि ऐपण है ये इसका चंद काल में इसका प्रारंभ उत्तराखंड में माना जाता है। ऐपण अल्पना की तरह ही होता है जो बंगाल में बनाया जाता है प्राचीन समय में, तो उसी प्रकार का है ऐपण। यहाँ पर ऐपण के कई प्रकार होते हैं, ठीक है, थापा चित्र होता है, ठीक है, डिकारे जो बनाए जाते हैं चित्र होते हैं, तो बहुत से प्रकार इसमें भी ऐपण के भी अपने आप में कई प्रकार होते हैं, ठीक है। अगला है कोठार बांध किस नदी पर स्थित है? तो कोठार जो बांध है ये स्थित है आपका कोसी नदी पर। कहाँ है? कोसी नदी पर है। आ, अगला है तिपराबमक ग्लेशियर कहाँ पर है? तो तिपराबमक ग्लेशियर जो है वो चमोली में स्थित है, ठीक है, तिपराबमक ग्लेशियर। अगला है चांदी की ज़िले में पाई जाती है, तो चांदी जो है एकमात्र जो है अल्मोड़ा ज़िले में सर्वाधिक पाई जाती है, ठीक है। अभी पाई कहाँ जाती है ये इसका एग्जैक्ट लोकेशन तो मैं बता नहीं पाऊँगा, बट ये है कि अल्मोड़ा में जो कई जगह पर प्राचीन समय में कुमाऊँ में जो अल्मोड़ा था उसमें चांदी के काफ़ी भंडार पाए जाते थे, जैसे तांबे के भंडार बहुत ज़्यादा पाए जाते थे यहाँ पे। अगला है जमरानी बाँध परियोजना प्रस्तावित है, तो ये जो जमरानी बाँध परियोजना है ये नैनीताल जिले के गौला नदी पर प्रस्तावित है। इससे पहले मैं आपको बता चुका हूँ इसमें गौला नदी में ये जो प्रस्ताव की गई है जमरानी बाँध, तो इसके बारे में मैंने आपको बताया था कि जो यूपी है, यूपी के साथ इसका सन उन्नीस सौ पचहत्तर में हुआ था, ठीक है। क्या हुआ था? उन्नीस सौ पचहत्तर में यूपी के साथ इसका कॉन्ट्रैक्ट साइन हुआ था, तब से ये अभी कॉन्ट्रैक्ट में ही है बनी। अब शायद अभी इस बार हो रहा था कि दोनों जगह यूपी में और उत्तराखंड में सीएम दोनों एक ही जगह के हैं, तो शायद वहाँ पर हो सकता है ऐसा सुनने में आ रहा था, बट देखो अभी तक तो उसमें कोई काम चला नहीं है। अगला है पतंजलि योगपीठ की स्थापना करते तो पतंजलि योगपीठ की स्थापना जो हुई है 2006 में की गई थी, ठीक है। अगला है वह स्थान जहाँ देवर्षि नारद ने तपस्या की थी, देवर्षि नारद ने जहाँ तपस्या की थी वह स्थान है विष्णुप्रयाग, ठीक है। अगला है मुनि की रेती कहाँ स्थित है? मुनि की रेती है टिहरी में, ठीक है। ऋषिकेश में, टिहरी में आती है वैसे ये जिला वाइज, क्योंकि जो ऋषिकेश आता है आपका वो तीनों जिलों के बिल्कुल केंद्र में है, तो ये जो मुनि की रेती आती है टिहरी जिले के अंतर्गत आती है। अगला है दनगल मेला कहाँ लगता है? तो दनगल मेला लगता है पौड़ी में, ठीक है। कहाँ लगता है? पौड़ी में लगता है दनगल मेला। अगला है बाघ और घुरड़ किसकी चित्रकारी है, ठीक है। तो बाघ और घुरड़ जो चित्रकारी है ये प्रसिद्ध चित्रकारी मौलाराम की है। मौलाराम के वंशज जो थे ये आपके आ, दारा शिकोह के पुत्र सुलेमान शिकोह के साथ पृथ्वीपति शाह के दरबार में आए थे, ठीक है, श्यामदास और तो, श्यामदास वगैरह, ठीक है। तो उन्हीं के वंशज में से मौलाराम हुए। मौलाराम एक इतिहासकार भी रहे हैं, मौलाराम चित्रकारी भी उन्होंने की है, ठीक है, लेखक भी थे और मनमत पंथ भी उन्होंने चलाया था, ठीक है। तो बहुत से इनके बारे में है। मौलाराम जो थे, इनके जो पूर्वज थे वो सुनार जाति के थे, यानी कि जो ये इनकी जो एक्चुअल उनकी जो मतलब पूर्वज थे, उनका जो कार्य था वो सुनार का था, ठीक है। श्री हरि कीर्तन सभा की स्थापना जो है नैनीताल में कब की गई? तो श्री हरि कीर्तन सभा की स्थापना नैनीताल में सन 1940 में की गई थी। वीडियो अच्छी लगे तो इसको साथ साथ लाइक भी करिए और शेयर करते हुए जाइए, ठीक है। सब्सक्राइब जरूर करना मत भूलना, क्योंकि अभी जो पटवारी के जो फॉर्म आए हैं और उसके लिए जो आगे भी ऐसी ही आपकी जो सीरीज चलती रहेगी, ठीक है। पेपर सेट जो है वो मैं हर सैटरडे को कराता हूँ, अगर आप चाहें तो उनको बाय कर सकते हैं और अदरवाइज़ क्या कहते हैं यहाँ पर आप गैस करके भी उनको सही कर सकते हैं, अपना आ, मतलब मूल्यांकन किया जा सकता है। अगला है उत्तराखंड में किस क्षेत्र में पाताल तोड़ कुएँ पाए जाते हैं? तो तराई क्षेत्र जो है उसमें पाताल तोड़ कुएँ पाए जाते हैं। इनको आर्टिजन वेल्स भी बोला जाता है। आर्टिजन वेल्स इनको बोलते हैं पाताल तोड़ कुएँ। ये सबसे ज़्यादा वैसे ऑस्ट्रेलिया में है आर्टिजन वेल्स की भूमि, ठीक है। सबसे पहले जर्मनी में खोजा गया था ये। और यहाँ पर जो पाताल तोड़ कुएँ होते हैं इनमें पानी बस एक बार क्या होता है, ज़मीन को तोड़ना होता है, यहाँ पर पानी का जो लेवल होता है उसको यहाँ तक मिलाना होता है, उसके बाद होता है इसमें पानी हमेशा आता रहता है। पाताल तोड़ कुएँ होते हैं ये हमेशा तराई क्षेत्र में ही पाए जाते हैं, ठीक है, याद रखना। अगला है हिमालय की तीन श्रेणियों में से जीवाश्म कहाँ पाए जाते हैं, ठीक है। तो तीनों श्रेणियों में जो जीवाश्म पाए जाते हैं हिमालय के वो है शिवालिक क्षेत्र में। आपको पता है हिमालय का फॉर्मेशन अलग अलग पार्ट में हुआ है। सबसे पहली बात तो है कि हिमालय का फॉर्मेशन जो है वो अलग अलग पार्ट में हुआ है। ट्रांस होता है, मध्य होता है, फिर आपका क्या कहते हैं लघु हिमालय, ठीक है। उसके बाद आपका आता है शिवालिक क्षेत्र। शिवालिक क्षेत्र एक ऐसा पहाड़ी इलाका है जो सबसे लास्ट में डेवलप हुआ है, जिसको हम अगर हम कुमाऊँ में देखें तो जो काठगोदाम के बाद लगता है हमारा भीमताल तक, वो आपका शिवालिक क्षेत्र में आता है, ठीक है। तो शिवालिक क्षेत्र जो है इसको हम पात प्रदेश भी बोल देते हैं लघु हिमालय का। तो यहाँ पर जो शिवालिक क्षेत्र है इसमें सबसे ज़्यादा जीवाश्म पाए जाते हैं, ठीक है। अब ये जीवाश्म जो थे आपका आ, हमें यशोधर मठपाल को भीमताल से भी मिले थे जीवाश्म। उसमें मछली के जीवाश्म बहुत मिलते हैं यहाँ पर, क्योंकि आपको पता है कि हिमालय का जो फॉर्मेशन हुआ है क्या, पहले यहाँ पर तैंतीस सागर हुआ करता था। जब यहाँ पर हिमालय बना है यहाँ पर एक तैंतीस सागर हुआ करता था। तो नीचे की जो इंडियन प्लेट है ऊपर की यूरेशिया प्लेट है, तो इंडियन प्लेट के मर्ज होने से क्या होता था कि सारे की सारी जो यहाँ पर ज़मीन थी पूरी ऐसे उठ गई है ऊपर को, और इनमें क्या बन गया है आपका हिमालय बन गया है। हिमालय सबसे नवीन मोड़दार पर्वत के रूप में जाना जाता है। तो यहाँ पे हिमालय बन गया। तो अब हिमालय में जो है हमारे जो शिवालिक है, शिवालिक क्षेत्र में सबसे बाद में फॉर्मेशन हुई है। तो हिमालय में जितने भी उसमें मछलियाँ पानी में थी समुद्र के अंदर, उनके जीवाश्म आज भी हमको पाए जाते हैं, ठीक है। अगला राज्य में शिवालिक के मध्य हिमालय के बीच, राज्य में शिवालिक व मध्य हिमालय के बीच चौरस जो घाटियाँ पाई जाती हैं वो प्रायः क्या कहते हैं, ठीक है, तो इनको कहा जाता है दून या द्वार, ठीक है। दून जैसा हमारा सबसे प्रसिद्ध दून देहरादून है, जैसा हर की दून है, ऐसी दून बहुत होते हैं, पातली दून हो गया, ठीक है, कोटा दून हो गया, चौखम दून हो गया, ऐसे दून बोलते हैं। ये क्या होता है कि हिम शिवालिक पहाड़ी और मध्य हिमालय के बीच में चौरस घाटियाँ होती हैं जिसमें देहरादून बसा हुआ है, <clears throat> ठीक है। तो ये चौड़ी चौड़ी घाटियाँ होती हैं, ये बहुत उपजाऊ होती हैं, पानी से सिंचित होती हैं, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि दून या द्वार कहा जाता है। अगला है शिवालिक पहाड़ियों के बीच, सॉरी, शिवालिक पहाड़ियों को प्राचीन काल में क्या कहा जाता था? तो शिवालिक पहाड़ियों को प्राचीन काल में मैनाक कहा जाता था, मैनाक, ठीक है। अगला है कुमाऊं के अधिकांश ताल किस पर्वत श्रेणी में के दक्षिणी ढाल पर स्थित है? तो दक्षिणी ढाल पर स्थित है, ये है आपका मध्य हिमालय। अधिकांश ताल आप देखोगे कुमाऊं के, ठीक है, वो अधिकांश ताल जो आपको मिलेंगे वो आपके मध्य हिमालय के दक्षिणी ढाल पर देखने को मिलेंगे, ठीक है। और कुमाऊं के अधिकांश ताल जो है आपके हिमानीकृत हैं, हिमानी निर्मित ताल हैं, हिमानी से बने हुए ताल हैं। अगला कोठारी दून के जनपद में स्थित है, तो कोठारी दून जो है आपके पौड़ी जनपद में स्थित है, ठीक है। अगला है बंदरपूंछ पर्वत चोटी की ऊंचाई कितनी है? तो बंदरपूंछ पर्वत चोटी की ऊंचाई जो है वह है छः हज़ार तीन सौ पंद्रह मीटर। बंदरपूंछ से ही आपका जो है, बंदरपूंछ के पास में से ही यमुना का उद्गम स्थान है। राज्य में सबसे कम तापमान कहाँ दर्ज किया गया? तो राज्य में अभी तक का सबसे कम तापमान जो दर्ज किया गया मुक्तेश्वर में किया गया, माइनस टू पॉइंट फोर, ठीक है, minus two point four degree centigrade अभी तक मुक्तेश्वर का ही सबसे कम तापमान माना जाता है, ठीक है। औसतन तापमान लिया जाता है, ठीक है, याद रखना, ऐसा नहीं है। अगला है लपूरा किस नदी के तट पर स्थित है? कुछ ऐसे नगर हैं जो नदियों के तट पर स्थित हैं। लपूरा जो है काली नदी के तट पर स्थित है, ठीक है। अगला है लिंचोली किस नदी के तट पर स्थित है? नगर है ये भी, ये मंदाकिनी नदी पर स्थित है, ठीक है। तो मंदाकिनी कहाँ बहती है आप देख सकते हो, रुद्रप्रयाग क्षेत्र में बहती है, तो ये नगर भी आपको वहीं मिलेगा। अगला है केदारनाथ मंदिर किस शैली में निर्मित है? तो केदारनाथ मंदिर जो है ये आपका कत्यूरी शैली में निर्मित है, याद रखना। इसको हम उत्तराखंड शैली भी कहते हैं, कई बार आपने पढ़ा होगा कहीं पर आपको उत्तराखंड शैली मिलेगा तो कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है। कत्यूर शैली इसको बोलते हैं हम लोग, फासना शिखर शैली भी इसको बोल देते हैं, ठीक है। तो जैसे जागेश्वर मंदिर हो गए आपके, ऐसे जो मंदिर बने हैं वो सारे के सारे कैसे बने हैं, कत्यूर शैली में बना रखे हैं, ठीक है। कत्यूर द्वारा बनाई गई शैली कत्यूर शैली होती है। इसमें दो तीन शैलियाँ होती हैं, हम आगे कभी इसको बाद में डिस्कस करेंगे। अगला है पहाड़ों का राजा किसे कहा जाता है? तो चक्राता को पहाड़ों का राजा कहते हैं। इसका एक नाम एक चक्रा भी है, ठीक है। अगला जो हमारा प्रश्न है वह है सिंचित भूमि को क्या कहा जाता था पहले? तो केदार भूमि, ठीक है। सर्वाधिक सिंचित भूमि केदार भूमि होती थी। खिल ऐसी भूमि होती थी जो सिंचित नहीं, बिल्कुल भी क्या कहते हैं पथरीली भूमि होती थी, ठीक है। तो उसमें हम आ, कम खेती बाड़ी करते थे, उसको खिल कहा जाता था। पर सिंचित भूमि केदार भूमि मानी जाती थी, इसको केदार भूमि कहते थे, ठीक है। अगला है कुमैया खिल्लत की उपाधि किसे दी गई थी? कुमैया खिल्लत की उपाधि दी गई थी नीलू कोठायत को, ठीक है। नीलू कोठायत जो था गरुड़ ज्ञानचंद का सेनापति है और गरुड़ ज्ञानचंद को गरुड़ की उपाधि आपको पता है फिरोज शाह तुगलक द्वारा दी गई थी। इसके पीछे बहुत लंबी कहानी है कि कोई कहता है कि वो वहाँ गया था, उसने गरुड़ के एक बार में ही गरुड़ को मार दिया तो गरुड़ की उपाधि दी गई थी। बट इतिहासकार इसको नहीं कम मानते हैं, वो मानते हैं कि इसका हो सकता है कि जब ये गया था तो इसके झंडे पर गरुड़ अंकित होगा और ये जो होगा विष्णु का उपासक रहा होगा और विष्णु का जो वाहन है वो गरुड़ है, तो इसलिए इसको गरुड़ की उपाधि दी गई होगी। ये अपने अपने मत हैं इतिहासकारों द्वारा, अलग अलग इतिहासकारों द्वारा। तो नीलू कठायत जो था वो नीलू कठायत जो कहते हैं इसको इसलिए दिया गया था। एक बार क्या हुआ था कि दक्षिण में, यानी कुमाऊँ के दक्षिण में, यानी कि जहाँ पर आज काशीपुर और रुद्रपुर वाला इलाका है और उसके नीचे बरेली वाला इलाका है, तो वहाँ पर कुछ रुहेलखंडों ने हमला किया था, कठियार मुसलमान थे। तो उन कठियार मुसलमानों ने जब हमला किया था तो नीलू कठायत ने उनको भगा के वापस वो ज़मीन ली थी। तो इस वजह से नीलू कठायत को क्या दी गई थी, कुमैया खिलत की उपाधि दी गई थी, ठीक है। अब ये कुमैया खिलत की उपाधि उनको दी जाती थी जो बहुत ही ज़्यादा वीरता का प्रदर्शन करते थे, ठीक है, कुमैया खिलत की उपाधि दी जाती थी उनको। तो बाद में कुछ ऐसी घटनाएं हुई कि नीलू कठायत को बाद में खुद ही जो था राजा द्वारा उसको मृत्युदंड दे दिया गया था, ठीक है। चलिए, तो अगला है बद्रीनाथ मंदिर किस शैली में बना है, तो यहाँ पर ये बहुत इंपॉर्टेंट है और एक बार पूछा भी जा चुका पेपर में, ठीक है। बद्रीनाथ मंदिर जो है वो मुगल शैली में बनाया गया है और आप देखोगे इसको जब आराम से देखोगे इसमें जो सजावट की गई है बिल्कुल मुगल और ऊपर से डोम टाइप का बनाया गया है, तो मुगल शैली में यह बना हुआ है, ठीक है। ये पेपर में आ भी चुका है और इम्पोर्टेंट है। अगला है उत्तराखंड में कुली बेगार प्रथा, ये पुस्तक है उत्तराखंड में कुली बेगार प्रथा, इस पुस्तक के लेखक हैं शेखर पाठक, ठीक है। उत्तराखंड में कुली बेगार प्रथा एक पुस्तक है शेखर पाठक। शेखर पाठक आपको पता है, इसके बारे में पहले ही बता चुका हूँ उनके बारे में। तो शेखर पाठक ने संस्था डेवलप की है पहाड़ संस्था, और जो आपका पहाड़ नामक समाचार पत्र भी प्रकाशन करती है, ठीक है। तो उत्तराखंड में कुली बेगार प्रथा बहुत अच्छी पुस्तक है इनका, अगर मौका मिलेगा कभी पढ़ने को तो पढ़िएगा, बहुत अच्छी पुस्तक है। वृहद हिमालय के मूल निवासी कौन है? तो वृहद हिमालय के मूल निवासी माने जाते हैं भोटिया लोग, ठीक है। वृहद हिमालय, ग्रेटर हिमालयास, ठीक है। ट्रांस आता है, ग्रेटर आता है, फिर उसके बाद मध्य आता है। तो ग्रेटर हिमालयास के जितने भी आपके माणा साइड में चले जाओ आप, उतने ऊपर ऊपर क्षेत्र मिलेंगे आपको सारे। इधर आपका पिथौरागढ़ में दारमा घाटी, ब्यास घाटी मिलेंगे, चमोली में आपको माणा क्षेत्र मिलेंगे और आपका जाड़ जो मिलेंगे आपको उत्तरकाशी में मिलेंगे। तो ये सब आपके भोटिया लोग हैं और ये जितने भी हैं महान वृहद हिमालय की सबसे मूल निवासी मानी जाती है। कुंवारी पास कहाँ है? तो कुंवारी पास दर्रा ये आपका चमोली में है, ठीक है, कुंवारी पास दर्रा है। अगला है आपदा प्रबंधन हेतु प्रदेश को कितने सेक्टरों में बांटा गया है? तो आपदा प्रबंधन हेतु जो बांटा गया है 25 सेक्टरों में उत्तराखंड को बांटा गया है, ठीक। अगला है ज्वालामुखी मृदा कहाँ पाई जाती है? तो ज्वालामुखी मृदा पाई जाती है भीमताल में, ठीक है। भीमताल में आप देखोगे जितनी भी काली मृदा होती है वो ज्वालामुखी मृदा होती है। आ, हो सकता है भीमताल में कई करोड़ साल पहले यहाँ पर ज्वालामुखी का उद्गार हुआ हो, ठीक है। तो ज्वालामुखी मृदा मैक्सिमम जो है भीमताल पाई जाती है। वैसे आपको बहुत जगह मिल जाएगी, अल्मोड़ा में भी बहुत जगह ज्वालामुखी मृदाएँ पाई जाती है, ठीक है। अगला है राज्य में सर्वाधिक सेब का उत्पादन कहाँ किया जाता है? तो राज्य में सर्वाधिक सेब का उत्पादन होता है हरसिल में। हरसिल में सबसे ज़्यादा जो होता है सेब का उत्पादन होता है उत्तरकाशी में। लगभग फिफ्टी परसेंट सेब जो होता है उत्तरकाशी से आता है हमारा। फिफ्टी परसेंट का जो सेब का उत्पादन है वो लगभग लगभग जो होता है उत्तरकाशी से आता है।
सेब का सबसे पहले जो कार्य वहाँ पर किया गया था, सबसे पहला जो पौधा लगाया था वो लगाया था विल्सन ने, और आज भी यहाँ पर विल्सन नाम की एक सेब की प्रजाति आज भी उगाई जाती है। तो ये प्रश्न पूछा गया था लास्ट टाइम पे कि विल्सन नाम की सेब की प्रजाति जो है वो कहाँ पर होती है, या मतलब विल्सन नाम की सेब की प्रजाति किसके नाम पर है। तो विल्सन नाम के व्यक्ति थे जिन्होंने भागीरथी घाटी में आलू और राजमा की खेती भी स्टार्टिंग की थी। इसके बारे में भी क्वेश्चन एक बार यूके पीएससी ने पूछा गया था। राज्य में चाय की फैक्ट्रियाँ कितनी हैं? तो राज्य में चाय की जो फैक्ट्रियाँ हैं टोटल अभी तक जो चाय की फैक्ट्रियाँ हैं पाँच, जिसमें चार सरकारी है, एक प्राइवेट है। अगला है प्रतिवर्ष गबला पूजा उत्सव कहाँ मनाया जाता है? तो गबला पूजा उत्सव मनाया जाता है पिथौरागढ़ में, ठीक है। तो पिथौरागढ़ में होता है प्रतिवर्ष गबला पूजा उत्सव। अगला है सर्वाधिक हिंदू प्रतिशत वाला जिला कौन सा है? तो सर्वाधिक हिंदू प्रतिशत वाला जिला जो है वह रुद्रप्रयाग है, ठीक है। यहाँ पर 99% हिंदू रहते हैं। तो ये थी मेरी आज की वीडियो। इसमें हमने 50 प्रश्न को लगभग लगभग यहाँ पर डिस्कस किया है, प्रश्न उत्तर है। और अगर आपको ये सीरीज अच्छी लग रही हो तो उसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। इसमें कुछ अगर आप चेंजेस करना चाहते हो तो आप कमेंट कर सकते हैं। इसके अलावा एमसीक्यू सीरीज में बहुत जल्दी आपके बीच में लेके आऊँगा। एमसीक्यू जिसमें हम बात करेंगे वो चल रही है, उसमें बस साढ़े सात सौ आठ सौ एम सी क्यू उसमें भी हो चुके हैं। आप उनको डिस्क्रिप्शन में जाके देख सकते हैं। अगर आप पुराने लोग हो तो आप उसमें एम सी क्यू लगाइए, अपनी तैयारी को और अच्छी करिए। तो ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और अगर आपको कोई पटवारी के पेपर के रिलेटेड या पेपर उसका पुराना मेरे पास है, अगर आप कहोगे तो मैं उसको अपलोड कर दूंगा बहुत जल्द। इसके अलावा अगर आपको उसमें कोई चीज़ समझ में नहीं आ रही है, पूछना है, तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं, ठीक है, कमेंट अलाउ है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ।